जय हिंद दोस्तों, मैं मोहम्मद MATEEN modern.classes के यूट्यूब channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों बहुत अच्छा लगा आप लोगों का रिस्पांस, आप लोग जिस तरीके से उत्तर दे रहे हैं दोस्तों बहुत अच्छा लग रहा है। आप लोग इसी तरीके से हमारे वीडियो को देखते रहिए, लास्ट तक देखा करिए और रिप्लाई जरूर ज़रूर किया कीजिए। दोस्तों पिछली बार जो मैंने प्रश्न किया था वो प्रश्न था कि वर्तमान समय में हमारे देश के कृषि मंत्री कौन हैं। तो दोस्तों जिसका रिप्लाई लोगों ने किया था श्री नरेंद्र सिंह तोमर जी। तो रिप्लाई करने वाले हैं समृद्धि जायसवाल जी, सचिन पांडे जी, रंजीत कुमार जी, गुंजा देवी मिश्रा जी, मुअज्जम खान जी, हिदायत अली जी, अली रज़ा जाफरी जी, नासिर अंसारी जी और रतन पाल जी। सब लोगों ने बहुत अच्छा रिप्लाई किया दोस्तों। इसी तरीके से हमारे वीडियो को देखते रहिए और रिप्लाई करते रहिए दोस्तों। अगला जब मैं प्रश्न करूंगा वो बीच में मैं करूंगा दोस्तों, ठीक है दोस्तों। इस तरीके से आप लोग देखते रहिए और करंट को भूलिए मत, क्योंकि हर एग्जाम में हर प्रश्न में करंट अफेयर ज़रूर पूछता है दोस्तों। तो इसलिए हम ये कह रहे हैं कि आप लोग उसको पूरी तरीके से वीडियो को देखिए और जितना भी हो सके कमेंट बॉक्स में आप लोग रिप्लाई करने की कोशिश कीजिए। जहाँ तक दिक्कत आएगी, जो प्रॉब्लम आएगी उसको मैं सॉल्व करूँगा, ठीक है दोस्तों। आइए आज बात करते हैं दोस्तों, हम अभी इसके पहले क्या किए थे दोस्तों, ब्रह्मांड विज्ञान में मैंने ब्रह्मांड के बारे में बताया, आकाशगंगा के बारे में बताया, मंदाकिनी के बारे में बताया, उसके बाद पुच्छल तारा, ध्रुव तारा, तारामंडलों के बारे में बताएं। दोस्तों बताने को बहुत कुछ है, ब्रह्मांड में बताने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन मैंने क्या कहा था, मैंने ये कहा था कि आप लोग सिर्फ उतना ही जानकारी रखिए या उतना ही पढ़िए, उसे थोड़ा सा एक्स्ट्रा पढ़िए जिससे कि हमारा सिलेक्शन हो जाए, ना कि हमें विधिवेत्ता बनना है। इसलिए दोस्तों अब हम जो अगला चर्चा करने जा रहे हैं, अगला जो LECTURE हमारा स्टार्ट होगा वो सौरमंडल, सौरमंडल यानी सोलर सिस्टम। दोस्तों आप वीडियो में देख भी सकते हैं सोलर सिस्टम। अब थोड़ी सी हम चर्चा करेंगे दोस्तों कि सोलर सिस्टम है क्या, सोलर सिस्टम है क्या। अब आप इस वीडियो में देख रहे होंगे, इस पिक्चर में देख रहे होंगे कि आपको दिखाई दे रहा है एक सूर्य है, सूर्य है, सूर्य के चारों ओर क्या है, ग्रह परिक्रमा कर रहे हैं, है दोस्तों, ग्रह परिक्रमा कर रहे हैं। उन ग्रहों के सम्मिलित समूह को हम क्या बोलते हैं। अब आप देखते हो ग्रहों के बीच में कुछ आपको उपग्रह भी दिखाई दे रहे होंगे, यानी इसकी परिभाषा ऐसे कहा जा सकता है कि सूर्य एवं उसकी परिक्रमा करने वाले आठ ग्रह, उसकी परिक्रमा करने वाले आठ ग्रह, उन ग्रहों के उपग्रह तथा क्षुद्र ग्रहों के सम्मिलित समूह को सौरमंडल कहा जाता है, सौरमंडल कहा जाता है। फिर परिभाषा, लेकिन उससे पहले आइए हम लिखते हैं थोड़ा सौर सौरमंडल, सौर मंडल, सोलर सिस्टम, सोलर सिस्टम। दोस्तों जरा परिभाषा इसका लिख लीजिएगा, हमें पता है कि हम बोल के छोड़ देंगे तो आप लोग लिखेंगे नहीं, तो इसलिए लिख लीजिए। सूर्य, सूर्य एवं उसकी परिक्रमा करने वाले, परिक्रमा करने वाले आठ ग्रहों आठ ग्रहों, उपग्रहों उपग्रहों तथा तथा क्षुद्र ग्रहों, एस्टेरॉयड, क्षुद्र ग्रहों के सम्मिलित सम्मिलित समूह को समूह को क्या बोलते हैं दोस्तों? सौरमंडल कहते हैं। सौरमंडल कहते सौरमंडल कहते हैं दोस्तों। ये परिभाषा है, सिंपल सी भाषा में आप समझिएगा। एक बार फिर आप इस पिक्चर को देखिए, क्या कह रहा है इसमें? सूर्य एवं उसकी परिक्रमा करने वाले, सूर्य एवं उसकी परिक्रमा करने वाले आठ ग्रहों, उपग्रहों तथा जो छोटे छोटे क्षुद्र ग्रह पाए जाते हैं, जो ग्रहों की श्रेणी में नहीं आ पाते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें हम क्या कहते हैं? क्षुद्र ग्रह कहते हैं। यानी सूर्य की परिक्रमा करने वाले आठ ग्रह हैं, उन ग्रहों के उपग्रह हैं तथा छोटे छोटे जो क्षुद्र ग्रह हैं, उन सबके सम्मिलित समूह को हम क्या बोलेंगे? सौरमंडल कहेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब सौरमंडल है, अब ये भी देखते होंगे सूर्य के बढ़ते क्रम में कुछ ग्रह हैं। जैसे देखिए पहले आप दिखाई दे रहा है बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। ये हमारे कितने ग्रह हैं दोस्तों? आठ ग्रह हैं। आइए हम थोड़ा सा लिखते हैं कि सूर्य से बढ़ते क्रम में ग्रहों की संख्या। सूर्य से बढ़ते क्रम में, सूर्य से बढ़ते क्रम में ग्रहों की संख्या संख्या। ठीक है दोस्तों, सूर्य से बढ़ते क्रम में ग्रहों का, सॉरी, ग्रहों का संख्या। ठीक है दोस्तों, सूर्य से बढ़ते क्रम में ग्रहों, एक मिनट दोस्तों, सूर्य से बढ़ते क्रम में ग्रहों का नाम, ग्रहों का नाम। अब आइए चलते हैं दोस्तों, अब हम जो स्टार्ट करने जा रहे हैं ग्रहों के नाम किससे, यानी सबसे पहले जो सूर्य, उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद। ठीक है दोस्तों, तो लिखिएगा बुध। बुध को दोस्तों इंग्लिश में, इंग्लिश में कहा जाता है मरकरी, मरकरी। शुक्र यानी वीनस। अब मेन यानी पृथ्वी जिस पर हम लोग विराजमान हैं, पृथ्वी को सब लोग जानते हैं, इसे अर्थ कहा जाता है। मंगल यानी मार्स, बृहस्पति यानी जुपिटर, शनि, सैटर्न, अरुण, इसको बोलते हैं यूरेनस, फिर वरुण, नेपच्यून। दोस्तों ये देख सकते हैं आप, आठ ग्रह हैं दोस्तों। ये क्या है? सूर्य से बढ़ते क्रम में है दोस्तों। सूर्य से बढ़ते क्रम में मैंने ग्रहों की संख्या कितनी बताई दोस्तों? आठ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, एक, आठ। ये आठ ग्रह हैं दोस्तों। अब बात करते हैं ये सूर्य से बढ़ते क्रम में। अब दोस्तों आकार में, आकार में घटते क्रम में, यानी सबसे बड़ा, सबसे छोटा, उससे छोटा, उससे छोटा, उससे छोटा, सबसे छोटा। तो आकार की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ लिख लीजिए जरा सा, आकार में, आकार में आठ ग्रहों का क्रम, ग्रहों का क्रम। ठीक है दोस्तों, अब पहला लिखिएगा, सबसे बड़ा जो हमारा ग्रह है वो कौन सा है? बृहस्पति। ठीक है दोस्तों, तो पहला बृहस्पति, दूसरा शनि, तीसरा अरुण, चौथा वरुण, पांचवा पृथ्वी, छठा शुक्र, सातवां मंगल, आठवां जो सबसे छोटा ग्रह है वो कौन सा है दोस्तों? बुध ग्रह है। सबसे छोटा ग्रह बुध ग्रह, यानी कि बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ये हमारे ग्रहों, सूर्य से बढ़ते ग्रहों, सूर्य से बढ़ते क्रम में है इनका नाम। और बाकी ये क्या है? ये आकार में, यानी सबसे बड़ा, उससे छोटा, उससे छोटा, उससे छोटा, उससे छोटा, उससे छोटा, उससे छोटा, सबसे छोटा। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं, ठीक है ना। मैंने आपको स्ट्रक्चर यानी कि आपको पिक्चर में भी मैंने दिखा दिया कि ग्रह क्या होते हैं और शुक्र ये क्या बोलते हैं आपको, सौरमंडल किसे कहते हैं। अब हम एक एक ग्रहों की बात करेंगे दोस्तों, एक एक ग्रहों की बात करते जाएंगे, जिसमें हम चर्चा करेंगे सबसे पहले बुध ग्रह के बारे में। बुध ग्रह के बारे में दोस्तों आप लोगों को मैं पिक्चर भी दिखा देता हूं बुध ग्रहों का। देखिए ये बुध ग्रह है जो आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों, ये जो दिखाई दे रहा है आपको ये क्या है? बुध ग्रह। ठीक है दोस्तों, तो बुध ग्रह में हम चर्चा करेंगे पहले, आप लिखते जाइए मेरे साथ। बुध ग्रह यानी लिखिएगा, यह हमारे सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है। यह हमारे सौरमंडल का, यह हमारे सौरमंडल का का सबसे छोटा ग्रह है। दोस्तों, यह हमारे सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है। यह सूर्य की परिक्रमा, यह सूर्य की परिक्रमा परिक्रमा पश्चिम से पूर्व, दोस्तों ध्यान दीजिएगा, पश्चिम से पश्चिम से पूर्व पूर्व दिशा में दिशा में करता है। यह लिखिएगा, यह सूर्य की परिक्रमा, यह सूर्य की परिक्रमा अट्ठासी दिनों में, अट्ठासी दिनों में पूर्ण करता है। अट्ठासी दिनों में पूर्ण करता है। अब लिखिएगा दोस्तों, यह सूर्य का सबसे नजदीकी ग्रह है। यह सूर्य का सूर्य का सबसे नजदीकी ग्रह है, नजदीकी ग्रह है। ठीक दोस्तों, इसके पास कोई भी, इसके पास कोई भी उपग्रह नहीं है। इसके पास कोई भी उपग्रह नहीं है। लिखिएगा, इसके पास कोई भी उपग्रह नहीं है। इसके पास कोई भी उपग्रह नहीं है। दोस्तों, बस बुध ग्रह से स्पेशली याद रखिएगा आपको, आप लोग कि बुध ग्रह से जब भी प्रश्न ये पूछता है तो यही पूछता है कि हमारे सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? बुध ग्रह है। सूर्य का सबसे नज़दीकी ग्रह कौन सा है? बुध ग्रह है। ये चार पांच लाइन में इसकी परिभाषा दोस्तों लिखवाने के मैं बहुत लिखवा दूं दोस्तों कि इसमें कौन से गैस पाए जाते हैं, क्यों पाया जाता है, चूंकि ये सूर्य के करीब में है इस वजह से इसके दिन रात में तापमान में अंतर पा-, पाया जाता है। क्योंकि अच्छा लिख लीजिए ज़रा दोस्तों कि हमारे सौरमंडल में, हमारे सौरमंडल का एकमात्र ग्रह, एकमात्र ग्रह जिसके तापमान, जिसके दैनिक तापांतर, तापमान में तापमान में अंतर पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, हमारे सौरमंडल का एकमात्र ग्रह है जिसके दैनिक तापमान में अंतर पाया जाता है। दोस्तों, इसके बुध ग्रह के दिन का तापमान जो होता है वो लगभग बहुत हीट होता है, क्योंकि सूर्य के करीब है तो दोस्तों बहुत हीटिंग करती है, लेकिन रात के समय में ये बर्फ बन जाता है। मतलब अगर जिस सूर्य के सामने वाले जो पार्ट पार्ट दिखाई देता है, भाग दिखाई देता है, उसके सामने वाले पार्ट में बहुत हीटिंग हो जाती है, लेकिन पीछे वाले पार्ट में क्या होता है, वो बर्फ जम जाती है। और ये अट्ठासी दिनों में सूर्य की परिक्रमा करता है दोस्तों। और दिशा कौन सा है, पश्चिम से पूर्व, जिस हिसाब से पृथ्वी करती है उसी हिसाब से ये भी करता है। उसके बाद ये सूर्य का सबसे नज़दीकी ग्रह है, इसके पास कोई भी उपग्रह नहीं है। ठीक है दोस्तों, ये हमारे किसकी बात हो गया, सौरमंडल में बुध ग्रह की बात। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट, अगर पृथ्वी के बाद सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछना पूछता है तो क्या पूछता है, शुक्र ग्रह के बारे में, जिसको हम सूर्य सौंदर्य का देवता, पृथ्वी का जुड़वा बहन, सुबह का तारा, सांझ का तारा कहते हैं, बुध ग्रह। ठीक है दोस्तों, इसके बारे में प्रश्न कई बार बोला है और पूछता रहता है, हमेशा पूछता रहता है। आइए बात करते हैं पहले इसके बारे में। लिखिएगा, यह हमारे सौरमंडल का, यह हमारे सौरमंडल का छठवां सबसे बड़ा ग्रह है, छठवां ग्रह है। यह हमारे सौरमंडल का, हमारे सौरमंडल का का छठवां बड़ा ग्रह है। दोस्तों सीक्वेंस अगर थोड़ा टाइम लग रहा है, क्या करें अब, टाइम लग रहा है दोस्तों, टाइम लगाइए। जब तक आप समय नहीं देंगे, समझेंगे नहीं, फिर आपको कुछ मिलने वाला नहीं है। और याद रखिएगा दोस्तों, जब पेशेंस रखेंगे ना तभी कुछ मिलेगा। आप सोचेंगे 10 मिनट की वीडियो हम सारा सौरमंडल पढ़ लें तो इम्पॉसिबल है दोस्तों, ठीक है ना। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर जरूर करिएगा दोस्तों, और कमेंट बॉक्स में हमारे प्रश्न का उत्तर दीजिएगा दोस्तों। अभी जो प्रश्न मैं करने जा रहा हूं दोस्तों, अभी सुन लीजिए उस प्रश्न का उत्तर। दोस्तों जो प्रश्न रहेगा आपका, वर्तमान समय में हमारे देश के कपड़ा मंत्री तथा रेल मंत्री कौन है? वर्तमान समय में हमारे देश के कपड़ा मंत्री तथा रेल मंत्री कौन हैं? इस प्रश्न का उत्तर आप लोग दीजिए कमेंट बॉक्स में। और आगे मैं बात करता हूं अब शुक्र ग्रह के बारे में। हमारे सौरमंडल का छठवां बड़ा ग्रह है। अब लिखिएगा, यह सूर्य की परिक्रमा, यह सूर्य की परिक्रमा परिक्रमा 226 दिनों में दिनों में करता है, करता है। अब आगे लिखिएगा, यह सूर्य की परिक्रमा, यह सूर्य की परिक्रमा पूर्व से पश्चिम, दोस्तों ध्यान रखिएगा, पूर्व से पश्चिम में, पूर्व से पश्चिम में करता है। दोस्तों बाकी ग्रह क्या है? दो ऐसे ग्रह हैं जो परिक्रमा करते हैं पूर्व से पश्चिम में, बाकी सब क्या करते हैं? पश्चिम से पूर्व ही करते हैं। अभी आप ऐसे लिखते जाइए, मैं लास्ट में लिखवा भी दूंगा कि कौन से ऐसे ग्रह हैं जो पूर्व से पश्चिम, पश्चिम से पूर्व में करते हैं। तो यह सूर्य की परिक्रमा पूर्व से पश्चिम में करता है। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं, लिखिएगा, इसके पास, इसके पास कोई भी, कोई भी उपग्रह नहीं है। इसके पास कोई भी उपग्रह नहीं दोस्तों। लिखिएगा, हमारे सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह, हमारे सौरमंडल का, हमारे सौरमंडल का, सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह है, क्योंकि दोस्तों लिखिएगा, क्योंकि, क्योंकि इसके वायुमंडल में, इसके वायुमंडल में लगभग, लगभग 90 से पंचानवे प्रतिशत तक, 90 से पंचानवे प्रतिशत तक कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा, की मात्रा पाई जाती है। कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा पाई जाती है। दोस्तों यहां तक नोट करिए। अभी इसमें शुक्र ग्रह में और भी है दोस्तों, आप इसको एक बार स्क्रीनशॉट कर लीजिए तो देख लीजिए दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लिए हैं। अब देखिए दोस्तों, शुक्र ग्रह में उसके आगे से हम चर्चा करते हैं। शुक्र ग्रह को सुबह का तारा, सांझ का तारा, भोर का तारा भी कहा जाता है। सुबह को, आ, शुक्र ग्रह को सुबह का तारा, सांझ का तारा, भोर का तारा कहा जाता है। क्यों कहा जाता है दोस्तों? क्योंकि यह पृथ्वी का सबसे नजदीकी ग्रह है। कभी-कभी अगर प्रश्न पूछ लेगा कि पृथ्वी का सबसे करीब का ग्रह कौन सा है या नजदीकी ग्रह कौन सा है, तो क्या बताएंगे आप? ये बताइएगा कि शुक्र ग्रह, क्योंकि शुक्र भी है, मतलब देखिए बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल। ऐसे देखिएगा, ये हमारा सूर्य है, मान लीजिए सूर्य है, और ये क्या है? बुध है, ये क्या है? शुक्र है, ये क्या है? पृथ्वी है। ठीक है दोस्तों, ये मंगल ग्रह है। आप दोस्तों बात अगर पूछेगा, मान लीजिए बुध है, ये शुक्र है, ये पृथ्वी है और ये मंगल है, तो मंगल ग्रह इस पृथ्वी से दूर है मगर शुक्र बहुत करीब में है। ये पूछता है। कभी-कभी ऐसे कोई प्रश्न पूछ लेता है कि पृथ्वी के पास के यानी पड़ोसी ग्रह कौन कौन से हैं? तो पड़ोसी पड़ोसी का मतलब क्या होता है? हमारे पास, मान लो मैं पृथ्वी हूँ, मेरे पास कौन है? मंगल है, और मेरे पास कौन है? शुक्र ग्रह है। तो दोस्तों इस सब प्रश्नों का ध्यान रख, ध्यान को ध्यान में रखते हुए इसका उत्तर दीजिएगा कि पूछेगा सबसे नजदीकी ग्रह, सबसे पास का ग्रह, तो कौन सा बताएंगे? शुक्र ग्रह। अब पूछेगा निम्न से कौन से दो ग्रह हैं जो पृथ्वी के पड़ोसी ग्रह हैं, तो कौन कौन से होंगे? मंगल और शुक्र ग्रह। दोस्तों इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए आप लोग आगे चलिएगा। अब देखिएगा, लिखिएगा, लिखिएगा शुक्र ग्रह को सुबह का तारा, सांझ का तारा या भोर का तारा कहा जाता है। पृथ्वी को, सॉरी शुक्र को, लिखिए शुक्र ग्रह को, शुक्र ग्रह को सुबह का तारा या सांझ का तारा या शाम का तारा या या भोर का तारा, भोर का तारा कहा जाता है। दोस्तों क्यों कहा जाता है ये भी जानते रहिएगा। जब ये जानते रहेंगे क्यों कहा जाता है तो ऑटोमेटिक कोई दिक्कत नहीं होगी दोस्तों। अगर जानते रहेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। उसका रीजन क्या है दोस्तों? क्योंकि यह सुबह के समय पूर्व दिशा में तथा शाम के समय पश्चिम दिशा में दिखाई देता है दोस्तों, पश्चिम दिशा में दिखाई देता है। उसका रीजन क्या है दोस्तों? क्योंकि हमारी पृथ्वी के पास है, हमारी पृथ्वी के बिल्कुल पास में है, और इस वजह से ये क्या होता है कि सुबह के समय आपको पूर्व दिशा में दिखाई देगा, शाम के समय पश्चिम दिशा में दिखाई देता है। इसीलिए इसे सुबह का तारा, सांझ का तारा, भोर का तारा या शाम का तारा भी कहा जाता है। दोस्तों इतनी बात समझ में आ गई। अब देखिएगा, लिखिएगा, यह हमारे सौरमंडल का, यह हमारे, यह हमारे सौरमंडल का, सौरमंडल का, सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह, सबसे चमकीला, सबसे चमकीला ग्रह है। चमकीला ग्रह क्यों है दोस्तों? क्योंकि अब आप बस समझिएगा, जिस ग्रह पर सत्तानवे प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा पाई जाती हो, तो सोचिए ना, जब कार्बन डाइऑक्साइड, सोचिए हमारे पृथ्वी पर केवल 0.03 प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड है, फिर भी हमें गर्मी लगती है। क्यों? क्योंकि जब सनरेज पड़ता है तो उसका रिफ्लेक्ट करता है, वो रिफ्लेक्ट करता है तो हीट होता है कार्बन डाइऑक्साइड। जब हीट करेगा तो क्या होगा, हमें गर्मी लगेगी। तो गर्मी लगने से क्या होता है? अच्छा दोस्तों, कभी आप ध्यान दिए होंगे, जब हम रोड के किनारे जाने लगते हैं और गर्मी का दिन रहता है तो हमें कुछ मरीचिका दिखाई देती है, चमकती हुई, चमकती हुई मरीचिका दिखाई देती है। तो दोस्तों उसी तरीके से अगर जब ये सूर्य के करीब में भी है और इसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा भी ज़्यादा पाई जाती है, तो जब ये दूर से देखने में बिल्कुल चमकता हुआ ग्रह दिखाई देता है। ठीक है दोस्तों, ये चमकीला ग्रह है। इतना आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों।
यह हमारे सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह क्यों है? क्योंकि यह सूर्य के करीब में होने के कारण तथा सत्तानवे प्रतिशत या नब्बे से पंचानवे प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा होने के कारण यह चमकता हुआ दिखाई देता है दोस्तों। आगे की बात करते हैं, लिखिएगा दोस्तों, आकार में, आकार में लगभग पृथ्वी के बराबर, पृथ्वी के बराबर होने के कारण, होने के कारण, होने के कारण इसे, इसे पृथ्वी का जुड़वा बहन, पृथ्वी की जुड़वा, जुड़वा बहन, बहन भी कहा जाता है। इसे पृथ्वी की जुड़वा बहन भी कहा जाता है दोस्तों। किसको? शुक्र ग्रह को, ठीक है ना। उस हिसाब से चंद्रमा की क्या होगी? मौसी होगी, ठीक है। जब बहन है और वो बेटा या बेटी है तो इस हिसाब से ये क्या होगी? मौसी कहलाएगी। मगर ऐसे कोई प्रश्न आते नहीं दोस्तों, मैं जैसा ऐसे बता रहा हूँ आपको, लेकिन ध्यान रखिएगा दोस्तों, आकार में लगभग पृथ्वी के बराबर होने के कारण इसे पृथ्वी की जुड़वा बहन भी कहा जाता है। अब बात करते हैं कि दोस्तों इसे सौंदर्य का देवता भी कहा जाता है। ये बात समझ लीजिए, सिर्फ बस इतना ही काफ़ी है। इसे सौंदर्य का देवता भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है दोस्तों? ये चमकता हुआ दिखाई देता है, चमकता हुआ दिखाई देता है, इसलिए इसे सौंदर्य का देवता भी कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, अब बात समझिएगा, ये हमारे शुक्र ग्रह के बारे में जो इम्पोर्टेंट फैक्ट थे वो सब मैंने आपको बता दिया। इंपॉर्टेंट फैक्ट का मतलब है तो जितने भी आने थे प्रश्न में मैं ये आपको बता दिया हूँ। और ये याद रखिएगा, पूर्व से पश्चिम में परिक्रमा करता है यह ग्रह और 226 दिनों में। उसके बाद क्या-क्या इसकी खासियत होती है, चमकीला ग्रह है और ये इसमें सबसे गर्म ग्रह है, वही बता दिया है। पृथ्वी का जुड़वा बहन भी है, सुबह का तारा, सांझ का तारा या भोर का तारा भी कहा जाता है, ये भी मैंने कर दिया है। और इसके पास कोई भी उपग्रह नहीं है, यह मैंने विधिवत बताया दोस्तों। तो दोस्तों इस तरीके से हमने शुक्र ग्रह के बारे में बताया। अब हम जो चर्चा करेंगे अगले वीडियो में दोस्तों, वो रहेगा पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण के बारे में। दोस्तों सौरमंडल से मैक्सिमम पेपर में एक प्रश्न जरूर पूछता है और वो चाहे जिससे पूछ ले, लेकिन दोस्तों उसको पढ़ना पड़ेगा हमें। हमें एक एक चैप्टर से एक एक प्रश्न या दो चैप्टर मिला के एक प्रश्न को मान के चलना है, फिर भी उसी में से हमें चर्चा करना, उसी में से ही पेपर आता है और उतने का हम अध्ययन करेंगे जितने से आता है दोस्तों। हम सिलेबस के अकॉर्डिंग ही काम करते हैं दोस्तों। अभी जब लेखपाल की भर्ती आ जाएगी दोस्तों, मेरे साथ बने रहिएगा, मैं पूरी लेखपाल की भर्ती कराऊंगा यहीं पे अन्य टीचरों के साथ और खुद अपने साथ, और मिल के आप लोग रहिएगा मेरे साथ। सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा। दोस्तों एक चीज़ याद रखिएगा, हम लोग क्या है ना, अपनी थिंकिंग को थोड़ा चेंज करिए, बदलिए। हम लोग ये सोचते हैं कि मतलब मैं कुछ भी नहीं कर पाऊंगा, मेरे हम लोग, हमारी हम लोगों का ख्याल क्या है ना कि हम लोग गांव से, हमारे कई स्टूडेंट बहुत गांव में, मतलब गांव से बिलोंग करते हैं, जैसे गाजीपुर है, गोरखपुर है, भदोही है। तो दोस्तों वो लोग ये कहते हैं कि सर पता नहीं क्या, मतलब मैं कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा, मेरे पापा सर किसान हैं। तो यार इसका क्या मतलब है, किसान है तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे। अभी एक लड़के का कल कॉल आया कि सर बड़ा अच्छा लग रहा है लेक्चर सर आपसे क्लास करके, वैसे तो मैं आपके साथ आपके कोचिंग में पढ़ता था सर, लेकिन अब जो है आपको वीडियो में देख रहा हूँ सर, मैं बहुत पसंद कर रहा हूँ सर, लेकिन सर क्या सर हो पाएगा मेरा? अरे इसमें सोचना क्या बात है यार, मेहनत आपको करना है। दोस्तों इसी में एक कहानी बता रहा हूँ, छोटा सा कहानी सुनिएगा, छोटी सी कहानी सुनिएगा कि एक राजा था, वैसे जा रहे थे अपने आ, मतलब सारथी सारथी के साथ और उनके मंत्री मंत्री सब थे। तो अचानक उन्होंने देखा कि एक हाथी बिल्कुल पतले रस्से में, पतली रस्से में उसको बांधा गया है, जबकि हाथियों कहाँ बांधा जाता है, सिकड़े में, मोटे रस्सियों में, है ना, बांधा गया था। तो फिर वो राजा बड़ा हताश, मतलब वो क्या हुए कि उनको आश्चर्य आश्चर्य हुआ कि यार एक पतली से रस्से में इसको बांधा गया, तोड़ नहीं पा रहा है। तो उन्होंने मंत्री से कहा, मंत्री ने कहा कि महाराज मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, ये क्या मैटर हो सकता है इसमें। कहें जरा महावत को बुलाओ। महावत आया तो उन्होंने बोला एक बात बताओ, इस रस हाथी को, इतने बड़े हाथी को तुमने बिल्कुल पतली से रस्सी में बांधा है कि ऐसा क्यों? तो महावत ने कहा कि तो कहें, राजा ने बोला कि तोड़ा नहीं पाता, मतलब तोड़ नहीं पाता इसको, कि नहीं तोड़ पाता। कहें क्यों? कहें चूंकि बचपन से ही मैं इसको इसी रस्सी से बांधते चला आया हूँ, जब बचपन से मैं इसी के इसको इस रस्सी से बांधते बांधते चला आया हूँ, तो क्या करता है ये कि बचपन में इसने तोड़ने की कोशिश की, बचपन में इसने तोड़ने की कोशिश की, लेकिन तोड़ नहीं पाया था। दोस्तों मेरी बात को समझिएगा। और उन, उसने क्या कहा महावत ने कि बचपन से इसने तोड़ने की कोशिश की थी, तोड़ नहीं पाया, तो अब क्या कर रहा है, वो प्रयास ही नहीं कर रहा है। यानी उस हाथी, अब वो जब हाथी के बच्चा था तो नहीं तोड़ पाया, तो दो चार बार ट्राई किया होगा, नहीं तोड़ पाया, तो अब उसके माइंड में देखिए ये कंसेप्ट बन गया, ख्याल आ गया है कि नहीं यार मैं कभी नहीं तोड़ पाऊंगा इसको, मैं कभी तोड़ नहीं पाऊंगा, चूंकि मैंने बहुत बार प्रयास कर लिया, उसके ये माइंड में है। उसी तरीके से हम सब भी ये सोचते हैं कि मेरे बाप किसान थे तो हम नहीं कुछ बन पाएंगे, मेरे बाप अगर पशुपालक थे तो मैं कुछ नहीं बन पाऊंगा। हम लोग ये सोचते हैं दोस्तों, ऐसा क्यों सोच रहे हो? ऐसा मत सोचिए आप लोग। ये सोचिए कि मुझे पढ़ाई करके कुछ आईएएस बनना है, कुछ पीसीएस बनना है, एसएससी सीजीएल में जाना है, इनकम टैक्स में जाना है, लेखपाल में जाना है, समीक्षा अधिकारी में जाना है। दोस्तों इस तरीके से सोचेंगे तभी बनेगा। सोच अच्छी होनी चाहिए दोस्तों, मंजिल जरूर मिलेगी। मेरी बात एक हमेशा याद रखिएगा दोस्तों, मंजिल मिले या ना मिले ये अलग बात है, मंजिल मिले या ना मिले ये अलग बात है, हम कोशिश ना करें, हम कोशिश ना करें ये गलत बात है। दोस्तों अगर ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करना ज़रूर ज़रूर करिएगा दोस्तों, और अगले वीडियो का इंतजार करिए दोस्तों। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।